ओके गूणनिंग to all my dear students क्या पड़ने जा रहे हैं? RC circuit पड़ने जा रहे हैं? RC circuit में दो Case बनते हैं एक capacitor की Charging का एक capacitor की Discharging का सबसे पहरे पढ़े हैं capacitor की Charging का ठीक है तो RC circuit में पढ़ते हैं क्या है? देखो बेटा ध्यान सुनो एक resistor होते है एक यह capacitor होता है ठीक है और यह connected होता है किससे बैट लेज़े यह है R और यह है C ठीक है switch open है T equal to 0 capacitor uncharged है यह EMF है E यह voltage है V T equal to 0 पे capacitor is uncharged जैसे ही मैंने switch बंद गिया चार circulate होना शुरू हो गया चार circulate होना शुरू हो गया ध्यान से देहेंगे चीज़ों को तो Q charge चल रहा है कितना charge चल रहा है Q charge चल रहा है ठीक है no problem कोई दिक्कत नहीं है सही है तो Q charge चल रहा है इस पर कितना आगा Q इस पर कितना आगा minus Q और DQ by DT के बन गया I पक्का तो मैं ध्यान से देखता हूँ यहां से चल रहा है वापास ही पर ही आता हूँ किर्चो वोल्टेक लाओ लगाता हूँ तो मुझे क्या मिलता है Q by C potential difference plus IR minus V बराबर 0 आ जाता है सही है तो मैं क्या पहुंच जाता हूँ मैं पहुंच जाता हूँ Q minus CV upon RC Q minus CV minus Q upon RC कर दो CV minus Q upon RC equal to I that is DQ by GT बोलो समझ में आई बात या नहीं आई मैंने क्या करा इसको वी को दिर ले गया minus Q by C कर दिया V minus Q by C करा तो CV minus Q upon C हो गया और R नीचे ले गया बोलो सही है और I को लिख दिया DQ by DT सही है तो मैंने या करा differential equation बना ली DQ को लग कर दिया CV minus Q मैं ज़िदा कर दिया GT upon RC बेटा integration integration time 0 पर capacitor पर चार्ज कितना है 0 और time T पर कितना है Q function निकाल रहूं ठीक है तो कितना आ गया इसको इंटिक्रेट करूंगा तो आदेगा LN CV minus Q LN CV minus Q और minus 1 बाहर आगा जो Q के साथ लिखा है यह होगा T by RC होजेगा तो इदर minus चला गया minus T by RC होगा limit study 0 से Q तो upper limit ली तो LN CV minus Q lower limit ली तो LN CV Q 0 है तो log A minus log B log A upon B करूंगा LN CV minus Q upon CV सही है और यह LN का मतलब क्या होता है LN का मतलब था है log E base is equal to minus T by RC फिर यह rule आगो बता है कि यहीपावर इसमें टढ़ जाती है ठीक है तो कितना आजएगा CV by CV CV minus Q by CV equal to E की पावर minus T by RC होजाएगा मेटा बोलो हो जाएगा की नहीं हो जाएगा पका सही है CV by CV कितना हो जाएगा 1 minus Q by CV हो जाएगा तो कि लम लागे बच्चेगा 1 minus Q by CV तो इदर जाएगा 1 minus E की पावर minus T by RC हो जाएगा साथी साथ Q by CV हो जाएगा तो CV इदर आजएगा तो आगे चार जैसे function of time तीसलिवा चार जैसे function of time time के साथ चार्ज कितना आएगा है बता लग गया वहलो सही इस चार्ज को differentiate करूँगा तो current आएगा चार्ज को differentiate करूँगा तो क्या आएगा current आएगा cv constant number at 0 हो गया तो minus cv लिख दिया e की बाष माइनस t by rc कर जो लिखा होता है वो साथ में रहाता है minus 1 by rc और entities रहाता है minus tyrc बोलो कोई दिक्कत कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत ती बाष माइनस ती बाष माइनस कट गया minus a minus कट गया आई कितना आगया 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 v by r e की पाष माइनस t by rc current आगया charge आगया q by c कर दो तो potential difference across capacitor आजाएगा यह रहा q इसको c से डिवाइड कर दो कितना आगया v1 minus e की पाष माइनस t by rc बोलो समझ में आई this is really what potential difference as a function of time across capacitor इस current को resistance से multiply कर दो तो potential difference across resistor आजाएगा r से r किट जाएगा v e की पाष माइनस t by rc अब resistance across जो किसी भी time पे potential difference है वो है vr जो capacitor across किसी भी time पे potential difference है वो है vc और यह vc और vr मिलके v है देखो आ रहे है vc और vr मिलके v आ रहा है vc plus vr equal to v आ रहा है बोलो समझ में आई बात capacitor में energy store as a function of time half into c into v square तो v as a function of time है हमारे पास तो half c v कितना है v square 1 minus c की power minus t by rc का whole square this is energy store in capacitor as a function of time energy store in capacitor as a function of time power dissipated in resistor as a function of time i square r current का square करना है और r से multiply करना है इसका square करेंगे जब तो आएगा v square by r square e की power minus 2t by rc को r से multiply करेंगे तो एक r कट जाएगा कितना आएगा v square by r v की power minus 2t by rc this is what power dissipated across resistor power dissipated across resistor बोलो समझ में आती है बात यह नहीं आती है work done by battery बैटरी ने कितना work done किया बैटरी ने कितना work done किया potential difference v into 4 charge हो रहा हमारे पास c v तो c v square हो गया कितना हो गया c v square 1 minus e की power minus t by rc की particular time तक battery ने कितना work किया किसी particular time तक battery ने कितना work किया हमने वो भी निकाल लिया वेटा बोलो समझ में आ रही है बात के नहीं आ रही है सारी बात है छे समझ में आ रही होंगी पका हम graph floats कर सकते हैं graph upload करेंगे उस प्लोट करेंगे तो हम क्या देखते हैं देखो graph upload करेंगे तो हम क्या देखते हैं इसको विट आ जcong sparkling अब तहरा रहे हैं हम थेक हैं D Kalagoda में मिल चुक है कितना है potential मिल क्थनquel चुक है और जी मिल चुक है पावर मिल चुक है यह जां Kingdom Oliva आने चाहिए तीं पर जिलिए चीटने भी कर डिखिएंगे में आट dau Tou讶ն अब आ digging-D QC by RC, आया था कि नहीं आया था बोलो, यह Charge as a function of time आया था और किया था मेरा, शर्किट था मेरा, यह C था, यह R था, और यह बैटरी थी V voltage की, बोलो यही सर्किट था के नहीं था, बिलकल था, सही है, इस पे Q चार्ज था, किसी भी इंस्टेंट पे उसे माइनस Q चार्ज था, इसमें I करंट जा रहा था, और I करंट अपने आप में DQ by DT था, बोलो सही बात है, कोई चिंता की बात नहीं है, सही है, और यह रिजिस्टेंस आ रहा था, उपर लिख लो इसको ताकि यह Multiply ना लगे गई है आपको, ठीक है, खेर, अब जैसा गराफ चार्ज था, इस फंक्शन ओफ टाइम काईगा, चार इस फंक्शन ओफ टाइम, चार इस फंक्शन ओफ टाइम बनाने से पहले मैं वह कुछ ग्रा बताता हूँ, छोड़ो इसको चार्ज इस फंक्षन उफ टाइम को e की पावर x से ग्राफ बनाके सिखाता हूँ आपको सबसे पहली बात e की पावर x से ग्राफ बनाना है x के साथ कैसा बनेगा मेरा फिराफ बनाऊँगा आपको कुछ चीज़े सिखाऊँगा ठीक है आपको एडिटी सीखनी जाथे मैं सिखा रहा हूँ ठीक है e की पावर से ग्राफ यह आता है ऐसा this is the graph of e की पावर x ठीक x के वलू 0 डालो के तो 1 आएगा ठीक है na x के वलू 0 डालो के तो क्या एगा 1 और x के वलू infinite डालो के तो infinite minus infinite डालो के तो क्या आएगा 0 e एक number होता है na 2.71 के बराबर खोई दिक्कत किसी बच्चे को e की पावर से ग्राफ है सही है अगर आप बोलू e की पावर मैनस से ग्राफ बना के दिखाओ तो अब क्या गरोगे x के साथ बना के दिखाओ e की पावर मैनस x का दियान से देखो तो जो काम x से positive में हो रहा वह x negative में होने लगा और जो x negative में हो रहा वह x positive में होने लगा तो ग्राफ कुछ इस तरीके से आ जाएगा बोलो ये ग्राफ जो x positive में हो रहा था वो काम x negative में होने लगा तो भी तो e की पावर माइनस x का ग्राफ बनेगा बोलो सही बात है तो e की पावर माइनस x का ग्राफ बन गया into constant भी है कोई nature तो इस टाइप को यह रहे है कुछ ने कुछ अब माइनस बनाने साथ में माइनस वाना चाहिए माइनस e की पावर माइनस इसा ग्राफ कैसा बनेगा माइनस of e की पावर माइनस x का ग्राफ x के साथ देखो अब जो काम positive में हो रहा है वो काम उपर negative में होगा नीचे बोलो यह ऐसा बनेगा यह कितना नंबर है देखो उसे पहली बात यह 1 है तो भी 1 है ठीक है न तो यह minus 1 है अगर में जो ग्राफ बनाना है 1 minus e की पावर माइनस x का त्यांसे देखो तो मुझे minus e की पावर माइनस x में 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 एड़ करना है तो minus 1 वाली चीज़ 0 पे चली जाएगी तो ग्राफ कुछ इस टाइप से आजएगा बेटा देखो सहीए पक्का सहीए और यह कहां मिल रहा है infinite पे ठीक है न तो यह कहां मिलेगा ऐसे 1 पे सहीए कुछ इस टाइप के ग्राफ होंगे यह e की पावर ऐसा ग्राफ बता होना चीए e की पावर मेंस से ग्राफ बता होना चीए मैंनस e की पावर मेंस से ग्राफ बता होना चीए और 1 मैंनस e की पावर मेंस से ग्राफ बता होना चीए अब इनको समझने के बाद मैं अपने इन ग्राफ को प्लोट करूँगा द्यान से देखेंगे सभी अच्छे ठीक है कि नेचर की इस टाइप का आपको दिखाई दे चुका है सब कुछ ठीक है ना तब मैं अग्राफ फ्लोट करूँगा आपको समझ में भी आएंगे सबसे पहले मैं बढ़ने जा रहा हूं चार्ज इस फंक्शन ओफ टाइम का वन माइनस e की पावर मैंने से कभी बताया मैंन क्रणट इस टाइब करेंट करेंट आज फंक्शन अव थाइए कंशन अफ तइस करंद इस अधिए और यह नंबर वन था तो यहां क्या आ जएगा वी बाए आरा जाएगा देखो ध्यान से जो ग्राफ करंट का बनेगा वैसा वैसा ही ग्राफ कुछ रिजिस्टेंस का बस फरक होगा, वहाँ V बायार होगा, तो यहाँ V होगा, पर आभी देता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, वोल्टेज देखरो अस रिजिस्टेंस, यह V होगा, सही है, पक्का, कोई चिंता की बात नहीं है, देखो, देखो कितनी खास बात है, कि शुरू में कैपसेटर पर T equal to 0 पर just कोई चार्ज नहीं आया, लेकिन T equal to 0 पर just current है circuit में, अभी इसके वारे मैं बताऊंगो, मैं क्या कहना चारू, ठीक है न, अभी आगे देखते हैं, यह चार्ज आ गया, ऐसी वोल्टेज देखरो, उस के भीटर ऐसे function of time मना सकते हैं, अब सेम ग्राफ आएगा, यह आगे और यह किस क्या बरोगा, वी के बराफ बरोगा, बोला सही बात, ठीक है न, अब energy, एक पावर, अगर आपको इस तरीके चाहिएगा, माइनस 2T by RC है, शकल तो कुछ ऐसी ऐसी ही रहेगी, पावर, पावर देरे देरे decibetonic कतम हो जाएगी, और 0 हो जाएगी, बोला स इसके रभाई 2R transfer हो जाएगी, पावर जिस्टर में कितनी डेसी बीटोन लग जाएगी, 0 डेसी बीटोन लग जाएगी, एनर्जी स्टोर कैपसेटर में कुछ इस ताइप की शकल आएगी, इसकी कुछ इस टाइप की, एनर्जी स्टोर इन कैपसेटर एज फंक्शन अफ टाइम, कुछ इस टाइप की शकल हो गी, तेखो टाइम जिरो पे, टाइम जिरो पे बात करूं, तो यह बनेगा, वन माइनस वन जिरो, एनर्जी जिरो होगी, और टाइम इंफनर इट पे, यह नंबर गया बनेगा, लग इस फंक्शन अफ टाइम, धिरे धिरे बैटरी का वर्क भी बढ़ रहा है, ठीक है न, अब टाइम जिरो पे बैटरी कितना गाम कर रही है, टाइम जिरो पे बैटरी ने कितना काम किया, उस शंड पे, सीवी स्केर काम किया, उसके बाद, ताइम इंफानेट पे बैटरी ने बोलो यह ग्राफ हो गए ठीक है और equations होगी ही जो equations होती है इसको बोलते है ट्रांजियंट जो हम बात करते है at any time t at any time t मैंने क्या बात करी है यह आपे at any time t बात करी है अब t equal to 0 पर चीज़े दिखाई दे रही है और t tending to infinite भी दिखाई दे रही है अब मैं इसको शुटा सा elaborate करता हूं कि t equal to 0 और t tending to infinite पर क्या समझ में आ रहा है ठीक है इसको इटा के शुटा से elaborate करते हूं ठीक है कोई दिकत वाली बात नहीं कहीं से कहीं तक देखा कुछ मैं आपको समझाता हूं सारी बात इक्वेशन रहने दो ठीक है ना मैं आपको ट्रांजियंट तो मैंने बता दिया इक्वेशन तो ऐसे function of time बता दी मैंने आपको गरावी प्लोट करवा दी मैं आपको और सिंपल करके दिखाता हूं ठीक है ना अब हैदिन डालो at time t equal to 0 at time t ग्याइब करता है वो कैसा बीएव करता है एस शॉर्ट सर्कृट कैसा बीएव करता है शॉर्ट सर्कृट क्या हो गया maximum current maximum current उसमें से पास हो गया शॉर्ट सर्कृट क्या हो गया maximum current क्या हो गया पास हो गया अब सुनों मुरी बात शॉर्ट सर्कृट का मतला एक लाइन लग गई इस capacitor की जगा लगई लाइन और रिजिस्टर तो है यह साथ में और नीचे बैटरी लगी हुई है कोई चिंता के बाद नहीं है तो क्यापिस कर दूंगा simple तो potential difference क्या हो जाया ग्रमें 0 तो को time zero पर पोटेंशियल इफनस केतना है जीरो और time zero पर पो पॉटेंशियल इफनस केतना है सारा का सारा वी ताइम जिरो पर करन्ड क्यतना है वी आरि तबादिखो क्यों क्यतना है वी बाएम जीरो पर चार्ज कितना है जीरो ह क्योंकि कोई potential नहीं है तो Q equal to CV होता है तो V 0 है तो Q 0 है बोलो समझ में आ रही है सारी बात है तो capacitor will behave as what? Short circuit आप मेशा ध्यार रहे हैं इस बात को ठीक है पक्का अब आती है बात at time tending to infinity इसका मतलब होता है steady state क्या मतलब होता है इसका steady state अब हो क्या रहा है point समझो कि capacitor पर शुरू में अंचार्ज था capacitor ठीक है ना battery लगा दी register भी लगा दिया तो capacitor जैसे ही battery ने current दिया तो जैसे ही शुरू हुआ मामला उस समय capacitor ने maximum charge टोर कर नहीं कोशिश करी कि आ जा ठीक है ना तो maximum charge टोर कर नहीं कोशिश करी capacitor ठीक है ना हुआ हुआ lex उस कारण से किया हुआ करनक फिलोह तो दीरے-दीरे चार्ज टोर होना शुरू हो होगया ठीक है ना कुछ टाइम आया ऐसा कि किसी पर्टिकुलर टाइम के बाद अब चार्ज टो रोड़ा बद्ध हो गया वो कब होगा आपको सबको पता है जब तो देखो बात को at time t tending to infinite जब time value infinite डालते हो तो e की power minus infinite 0 पर टेंड करता है तो चार्ज आ जाता है cv तो maximum charge on capacitor कितना आ गया cv आ गया और capacitance अगर उसकी c है तो यानी potential difference कितना आ चुक है capacitor across maximum potential difference भी आ चुक है तो resistance across कितना बचेगा 0 बचेगा उस समय resistance across potential drop कितना बचेगा 0 बचेगा और capacitor across potential difference सारा का सारा भी हो जाएगा और यहाँ पर capacitor across 0 होगा और resistance across सारा का सारा भी हो जाएगा बोलना समझ में आ रही है यह time 0 ुआ ही कहानी है, यह time infinite कहानी है, वोलो सही है और capacitor अगरotte बस की बारे में कितना ओछेगा ? याँ तो हो रहा है और maximum current लो रहा है बात में current होई नहीं रहाँ लों तो याई capacitor क्या मैं अब open circuit कैसा ब करेगा open circuit, का बबनेलों क्रेंट क्या हो गया खतुम हो गया सब्सक्राइब कोई भूण नहीं करा पाएगी कुझ टुट पर श्क्राइब करता एक कि तो सब्सक्राइब कितरा तो क्यापसिटर विल ब्येव एज ओपन सर्केट क्यापसिट üstड य। विल ब्येव. skory में प unten circuit सबसेट है।सी क्यों विएव पक्यूट करेशार !!। यह था稱 चार्जिंग ओफ केपिसेटर ठीक है में नेक्स वीडियो में आपको बढ़ा हूँगा डिस्चार्जिंग ओफ केपिसेटर